Welcome to my channel इस वीडियो में solve करेंगे question number 18 The external dimensions of occlused wooden box are 48 cm, 36 cm, 30 cm तो एक wooden box है और wooden box का external dimension दे दिया है external मतलब की बाहर का ठीक है तो 48 cm ये दिया हुआ है 36 cm ये दिया हुआ है काहाँ चाहा तक ये बाहर बाला ठीक है और ये भी बाहर बाला दिया हुआ है उसके बाद height जो दिया हुआ है वो 30 cm दे दिया है ये बाहर का 30 cm यहाँ से यहाँ तक ठीक है अब कराएं कि the box is made of 1.5 cm thick wood इसका मतलब क्या हुआ 1.5 cm thick wood से बना हुआ है मतलब ये जो यहाँ पर जो थिकनेस है ये ये भी है 1.5 और यहाँ पर भी thickness होगी इधर भी और उधर से भी मतलब उधर से भी thickness होगी ठीक है और यहाँ भी 1.5 होगा thickness और इधर भी ये जो ये जो thickness है इधर वाली इतना ये वो भी 1.5 होगा मतलब ये पर आप भी होगा 1.5 तो हर जगा जो है thickness जो है 1.5 है अंदर की तरफ अब बोल रहा है कि how many bricks of size 6 cm by 3 cm by 0.75 cm can be put in this box तो इस छोट इस box में जो कि अंदर का जो space है उस space में कितने bricks कितने इटें रख सकते हैं इस dimension के length breadth height दे दिया है तो यह पताएए इस wooden box का जो अंदर का जो volume होगा ठीक है अंदर का जो volume यह जो अंदर वाला मतलब कि यह जो 1.5 cm बाहर का width है उसको यह दिया minus कर देंगे ठीक है दोनों तरफ से जोदी मैनस करतेंगे जैसे माली जी कि इधर भी इधर भी बढ़ा हुआ है 1.5 और इधर भी है 1.5 ठीक है मतलब इधर से भी और इधर से भी इन दोनों तरफ से हम 1.5 1.5 मैनस करेंगे तब जा करके real length हाएगा मने internal length हाएगा और internal length, internal breath और internal height निकलने के बाद आप अंदर के space का volume निकल पाएगे क्लिश हो गया यही main करना है आप पहले solution पहले करते हैं आप और inner volume, inner length निकल लेते हैं ठीक है तो हम यहाँ लिखेंगे inner length of the internal लिखते हैं सही रहेगा internal ओके, external दिया हुआ है यहाँ आप आपको निकलना होगा internal तो internal length जो होगा वो बराबर होगा external मैसे जब मैनस करेंगे external length मैं से minus करेंगे 2 times 1.5 2 times 1.5 मतलब कि 1.5 दोनों तरफ से minus होगा ना क्योंकि विर्थ ने विर्थ जो इसका टोड़ाई है वो दोनों तरफ से खतम हो रहा है दोनों तरफ से उड़ा है है कि नहीं तो यह external length मैं से 2 into 1.5 करेंगे means 3 cm मैनस करेंगे मतलब यह हो जाएगा कितना external length कितना है 48 है 48 मैनस करेंगे 3 मिल जाएगा आपको 45 आपको मिल गए 45 cm length internal length अब हम क्या करेंगे internal क्या करेंगे breath निकालेंगे internal breath जो होगी वो होगी external यहाँ पर जो हमारे पास breath है इसमें से मैनस करेंगे 2 times 1.5 वही काम करेंगे जो हाँ आप कहेंगे तो यहाँ पर क्या हो जागा देखें breath कितना दिया है बाहर का वो दिया है 36 यह रहा ठीक है यह है 36 मैनस करेंगे 3 और यह निकलेगा आपका 33 cm ओके अब हमारे निकलना है इंटर्नल हाइट इंटर्नल हाइट निकलेगा तो इक्सटर्नल हाइट में से मैनस करना पड़ेगा 2 times 1.5 तो यह आजाएगा हाइट कितना है 30 cm 30 में से मैनस कर देंगे 3 27 cm तो अब यह तिनों निकल गया हमारा लेंथ ब्रेथ और हाइट ओके तो आप क्या करेंगे इंटर्नल लेंथ इंटर्नल ब्रेथ इंटर्नल हाइट करेंगे तो इंटर्नल वाल्यम निकलेगा तो यहां लिख लेते हैं 100 इंटर्नल वाल्यम इसक्षर तो हो का इंटर्नल लेंथ इंटर्नल रेंथ इंटर्नल नेंथ ठीक है, तो अब यहाँ पर internal length कितना हो गए, यहाँ पर निकाले हम लोग 45, तो यह हो जाएगा 45, multiplied by breath 33 multiplied by 27, height हो जाएगा तो यह 3 मिला करके इतना क्या हो जाएगा, centimeter cube यह value में, multiply मत करिएगा, कभी भी क्यों कि multiply कर देंगे, तो आपको tough हो जाएगा, और solve करना आसान नहीं रहेगा आप क्या करेंगे आप करना क्या है, कि हमें एक brick का volume निकालेना है, क्योंकि number of bricks निकालना है, तो number of bricks जब भी निकालना हो कि कितने उसमें रखे जा सकते हैं आपको उस number of bricks का volume निकालेजी, और जिसमें रखना है volume of one brick हो जाएगा length breath height मतलब 6 x 3 x 0.75 ठीक है अब यहां मटपले करेंगे 6 जा 18 हो जाएगा 18 5 जा 90 का 0 18 5 जा 90 का 0 यह मतलब 18 हो गया 18 5 जा 90 का 0 कि 9 करी ओफर और 18 7 जा 126 में 9 जोडएंगे 126 130 135 अब यह decimal दो पॉइंट बढ़ेगा मतलब कि यह मिल जाएगा मतलब यह जो आज आएगा फाइनली यह मिल जाएगा हमें 13.5 cm3 वैसे मैं multiply नहीं करना चाहिए था क्योंकि मैं बताना भी बूल गया कि आप directly बस क्या करो ना कि इसको लिख लो ऐसे ही वाल्लीम को मतलब कि लिख लो आप 6 इंटू 3 इंटू 0.75 इतना cm3 अब निकालना है हमें number of bricks number of bricks that can be that can be put in put in the given box तो given box में जितने number of bricks रखे जा सकते हैं वो होगा volume of volume of internal volume sorry हाँ यहाँ पर आपको लगाना पड़ेगा internal volume of the box internal volume of the box whole upon volume of one brick volume of one brick अब यहाँ डिवाइड करिए क्या मिलेगा internal volume जो है आपका यहाँ निकला है तो इसको उपर रख दीजिए 45 multiplied by 33 multiplied by 27 में डिवाइड करेंगे volume of the one brick means 6 multiplied by 3 multiplied by 0.75 अब यहाँ उपार निचे किंसला प्रासाँ यहाँ देखे 0.75 है तो यहाँ पर मुट्पलाएगा 100 से है तो decimal हट जाएगा तो हम decimal यहाँ हटा जाते हैं decimal देखें हाँ आप हटाते हैं यहाँ तो यहाँ पर हो जाएगा आपका पहले उपर निचे किंसलाट करें तो 3 बंजा 3 यहाँ पर हो जाएगा 11 3 बंजा 3 अब यहाँ पर हो जाएगा 0.03 हो जाएगा अचा 0.05 हो जाएगा यहाँ तो क्या बचेगा यहाँ पर यहाँ पर बचेगा 11 सरी यहाँ बचेगा 11 मुझेट बचेगा 27 अपान निचे क्या बचा है 2 बचा है आपर 2 इंटू यह 0.0 0.05 बचा है ठीक है तो मुझेट कर लिजिए 27 में 11 से तो हो जाएगा 11 7 यह 77 का 7 7 करिए उपर 11 यह 22 22 यह 7 29 हो जाएगा यह मुझेट कर देंगे तो मिलेगा 0.1 हाँ 0.1 अब यहाँ पर 0.1 मिल गया अब यहाँ पर उपर निचे मुझेट कर देंगे क्या 10 से तो मिल जाएगा 2970 अपान 1 और यही तो हो गया फाइन अला गया तो 2970 इतने नंबर आफ क्या होंगे ब्रिक्स लगेंगे बनतब इतने ब्रिक्स जो है इस क्यूबाइड इस उड़न क्यूबाइड का अंदर जो है राख सकते हैं अब ले सकते हैं कि हैंस नंबर आफ ब्रिक्स दाट कैन इपूट इन बॉक्स इधना आप तो थैंक यू सो मच फर वाचिंग बाई झाल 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 झाल